हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का ipha चैनल पर। maths सीखने के लिए सबसे बेसिक और इम्पोर्टेंट चैप्टर जो है वो है आपका number system. Number system के बारे में आप कुछ न कुछ अवश्य ही जानते होंगे, लेकिन एग्जाम में ऐसे घुमा के प्रश्न पूछता है कि बच्चे उसे समझ नहीं पाते हैं। तो मैं यहाँ बेसिक से लेकर एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं सब कुछ एकदम सरल तरीके से बताने वाला हूं। अभी number system के कई पार्ट्स आने वाले हैं, तो उन पार्ट्स को अच्छे से समझने के लिए आज की क्लास को आप पूरा अवश्य देखिए, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा लें, जिससे मेरे नए वीडियो आप जल्दी देख पाएं। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो आपका number system है इसे हिंदी में कहते हैं संख्या पद्धति। नंबर्स का मतलब होता है संख्या। देखिए दोस्तों, जो number system पहली बार पढ़ रहे हैं उनके लिए हमने एक वीडियो बनाया है, सरलीकरण के लिए रामबाण तथा संख्याओं के लिए रामबाण। इसमें हमने संख्या को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप उसे देख लीजिए, उससे आपको यहाँ मदद मिलेगी। देखिए, जो आपका संख्या होता है, संख्या आपका अंकों से बनता है, और अंक को इंग्लिश में क्या कहते हैं आप, digit. ठीक है, अंक क्या होता है, ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। और समझिए, यदि इनके बाद जीरो को भी लिखा जाए तो जीरो को भी अंक में शामिल किया जाता है। इसका मतलब आप जीरो को भी अंक में लिख सकते हैं। देखिए, अगर मैं ये कह दूं कि पांच, तो पांच एक क्या है, संख्या है, और इस संख्या में एक अंक है, ठीक ना। जैसे हम लिख दें पंद्रह, तो ये एक संख्या है और इस संख्या में दो अंक है, ठीक है। जैसे मैं लिख दूं 107, तो 107 क्या है, एक संख्या है, और इस संख्या में कितने अंक हैं, तीन अंक हैं। तो इससे एग्जाम में प्रश्न कैसे बने हैं उसे देखिए। प्रश्न ये है कि 500 से लेकर 600 तक के संख्याओं के अंकों का योग, ध्यान रखिए अंकों का योग मतलब मुझे अंकों का योग चाहिए, संख्याओं का योग नहीं। मतलब अगर मैं इनको ले लूं और अगर इनको जोड़ूं, देखो ये दोनों संख्याएं हैं, तो ये पंद्रह पांच कितना हो गया, बीस, ये संख्या है।
लेकिन यदि मैं कह दूं इनके अंकों का योग, तो देखो ये पांच है और ये कितना है आपका पांच एक छह है, मतलब इसके जो अंकों का योग होगा क्या हो जाएगा, पांच और प्लस छह कितना हो जाएगा आपका ग्यारह। बात ठीक है। हम लोग इसे और अच्छे समझते हैं। देखिए जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ और दस। अगर मैं ये पूछूं कि एक जो अंक है कितनी बार आया है, तो देखो एक यहां आया है और एक यहां आया है, ठीक ना। इसका मतलब यहां एक कितनी बार आया, दो बार आया। बात ठीक है। अगर मैं ऐसे कह दूं कि एक से लेकर बीस तक में, एक से लेकर बीस तक में एक कितनी बार आया, तो कहां कहां एक है उसको ध्यान दीजिए। देखिए एक, उसके बाद दस में एक है, फिर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस। देखिए बीस में एक नहीं है, इसे आप काउंट कर लीजिए, एक, दो। देखिए हम अंक काउंट कर रहे हैं, इस बात को अच्छे से ध्यान रखिएगा आप। एक, दो, यहां देखो दो बार है, तो चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। इसका मतलब यहां एक कितनी बार आया है, बारह बार। ठीक है, थोड़ा सा इस बात को और डीप करते हैं। अगर मैं ये कह दूं एक से लेकर निन्यानवे तक में एक कितनी बार आएगा, तो देखो हम लोगों ने कहां तक गिन लिया है, उन्नीस तक। अब बीस में एक नहीं है, आगे कहां आएगा, इक्कीस, इकतीस, इकतालीस, इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी और इक्यानवे। इसके आगे एक नहीं आएगा, कहां जाएगा वो, सौ में हो जाएगा। कितनी बार हो गया देख लीजिए, बारह था, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। मतलब एक से लेकर निन्यानवे तक में, एक से लेकर निन्यानवे तक में एक कितनी बार आता है, एक, एक कितनी बार आया, बीस बार।
बात ठीक है। हम यहीं पे एक बात और चेक करते हैं। अब ये करते हैं कि एक से लेकर निन्यानवे तक में दो कितनी बार आता है, ठीक है, तो उसको भी गिनिए। देखिए पहला दो कहाँ आएगा, दो, फिर बारह, फिर बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस। देखिए तीस में दो नहीं आएगा, फिर कहाँ आएगा, बत्तीस, बयालीस, फिर बावन, फिर आपका बासठ, फिर बहत्तर, फिर आपका बयासी, फिर आपका बानवे। अब इसके आगे दो नहीं आएगा। काउंट करिए, एक, दो, तीन, चार, और देखिए यहां दो बार है। अभी हमने कहा हम अंक काउंट कर रहे हैं, तो चार और दो छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। मतलब देखिए दोस्तों यहां तो कितनी बार आया, बीस बार, ठीक है। चलिए, तो ये कंसेप्ट है। देखिए दोस्तों, यदि आपसे ऐसे तीन पूछेगा तो निन्यानवे तक तीन कितनी बार आएगा, बीस बार, चार बीस बार, मतलब सभी अंक एक से लेकर निन्यानवे तक कितनी बार आते हैं, बीस बार। इसे आप नोट करके लिख लीजिए कि एक से लेकर निन्यानवे तक में सभी अंक बीस बार आते हैं। अब समझिए, यदि आपसे कोई पूछ ले कि एक से लेकर सौ तक में एक कितनी बार आता है, तो आप जानते हैं कि एक से लेकर निन्यानवे तक में एक कितनी बार आता है, बीस बार, और सौ में एक है, इसका मतलब कितना हो जाएगा, इक्कीस बार, ठीक है। चलिए, अभी तक हमने ये ज्ञात किया कि एक कितनी बार आता है, दो कितनी बार आता है, तीन कितनी बार, है ना, सभी अंक कितने बार आते हैं। यदि हमें इनके अंकों का योग ज्ञात करना हो, प्रश्न ऐसे बन जाए कि एक से लेकर निन्यानवे तक के संख्याओं के अंकों का योग ज्ञात करें, ठीक ना। हम लोग योग ज्ञात करते हैं तो देखिए क्या हो जाएगा, एक कितनी बार आया है, बीस बार, दो कितनी बार आया है? बीस बार। तीन कितनी बार आया है? बीस बार। ठीक ना? योग ज्ञात करना है। चार कितनी बार आया है? बीस बार। पाँच बीस बार। छह बीस बार। ठीक ना? इसी प्रकार सात कितनी बार? बीस बार। आठ बीस बार। और नौ कितने आपका? बीस बार। ठीक है? देखिए दोस्तों, इन सब में बीस कॉमन है। बीस कॉमन है तो हम बीस कॉमन ले लेते हैं। देखो क्या हो जाएगा, यहाँ एक बचेगा, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर आपका पांच, फिर आपका छह, प्लस सात, प्लस आठ, प्लस आपका नौ। इनका मुझे योग ज्ञात करना है। योग के कुछ फॉर्मूले होते हैं, उसे आप देख लीजिए, वो आपको आगे मदद करेगा। देखिए जैसे हम कह दें कि एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, ऐसे dot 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 N तक चला जाए, तो जो इसका योग होता है क्या होता है? एन ब्रैकेट में एन प्लस वन अपान आपका टू। ठीक है, और यदि ऐसे कह दें, देखो ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, अगर स्क्वायर में कह दें, एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, ऐसे बढ़ता चला जाए, एन का स्क्वायर, तो जो इसका योग होता है क्या होता है? एन ब्रैकेट में एन प्लस वन, दूसरे ब्रैकेट में two n plus one upon six. अभी इसका कोई उपयोग नहीं है यहां, लेकिन ये आप सीखे रहेंगे तो आगे आपका मदद करेगा। देखो ये तीसरा क्या है, अगर मैं कह दूं क्यूब में, एक का क्यूब प्लस आपका दो का क्यूब प्लस आपका तीन का cube dot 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 n का क्यूब। अब इसका योग क्या हो जाएगा? योग हो जाएगा यहां आपका n n plus one upon two का होल स्क्वायर। ओके, देखिए इन सभी को आप दिमाग में रखे रहेंगे। चलिए अब हम लोग इसका योग कर लेते हैं। तो देखो अगर योग करना है तो हमने कहा इसको जोड़ के गुणा कर लीजिए तो हो जाएगा, और नहीं तो देखो ये n कितनी बार है यहाँ, नौ बार, तो क्या हो जाएगा यहाँ ब्रैकेट में नौ, नौ प्लस वन, कौन सा n, n plus one upon कितना आपका टू। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा यहाँ पे दस इंटू नौ और नौ एक कितना दस, कितना हो गया आपका ये ओवरऑल नौ सौ।
ये क्या है? पूरा का पूरा कंसेप्ट है। इसे थोड़ा सा आप रुक करके समझ लीजिए और ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है आगे प्रश्न सॉल्व करने के लिए। इसको भी हम नोट करके लिख लेते हैं। इसे नोट करके लिख लीजिए आप लोग कि एक से लेकर निन्यानवे तक के संख्याओं के अंकों का योग, अंकों का योग क्या होता है? 900 होता है। देखिए दोस्तों, अगर मैं क्वेश्चन नंबर वन लूं कि एक से लेकर सौ तक संख्याओं के सभी अंकों का योग ज्ञात करना है आपको, तक के सभी अंकों का योग ज्ञात करें, यह आपका प्रश्न है। तो क्या करेंगे आप? एक, दो, तीन, चार, देखिए ऐसे डॉट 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 कहां तक, देखिए सत्तानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे और सौ। आपको क्या ज्ञात करना है? अंकों का योग। मतलब देखिए अभी आपने सीखा एक से लेकर निन्यानवे तक में सभी अंकों का योग क्या होता है आपका? नौ सौ, ठीक है। और सौ में कितने अंक हैं? एक अंक है, ठीक ना। तो इसका मतलब इसका जो आंसर हुआ क्या हुआ? नौ सौ तो निन्यानवे तक के अंकों का योग हो गया और सौ में एक अंक है तो उसको जोड़ लीजिए, इसका आंसर कितना हो गया? नौ सौ एक, ठीक है। अब इसी पे हम दूसरी सवाल करते हैं। दो सौ से तीन सौ तक के संख्याओं के अंकों का योग ज्ञात करें। देखिए अब बात को बहुत अच्छे से समझिए आप।
संख्याएं कैसे लिखा जाती हैं? दो सौ, दो सौ एक, दो सौ दो, दो सौ तीन, ऐसे ये बढ़ता चला जाएगा। और कहाँ तक जाएगा? दो सौ अट्ठानवे, दो सौ निन्यानवे और आगे क्या आ जाएगा आपका? तीन सौ। ठीक है, अब एक बात समझना बहुत जरूरी है कि हम अंकों का योग निकाल रहे हैं, न कि संख्याओं का योग। तो ये फाइंड आउट करना बहुत जरूरी है कि कौन सा अंक कैस कितनी बार आया है। अगर हम इसको एक यहां से शुरू करें, देखिए ये यहां से लेकर यहां तक गिनती कितनी जा रही है? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कहाँ तक? निन्यानवे तक। और निन्यानवे तक में सभी अंक कितनी बार आते हैं? बीस बार। और उनके अंकों का योग कितना होता है आपका? नौ सौ। ठीक है, तो आप ये जो आपका एक से लेकर निन्यानवे तक है इसको अलग से लिख लीजिए, नौ सौ। बात ठीक है। अब मुझे ये काउंट करना है कि ये दो जो अंक है ये कितनी बार आया है। तो देखो, जैसे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ये निन्यानवे तक गया है। इसका मतलब ये भी यहां दो सबके साथ है, तो दो यहां से लेकर यहां तक कितनी बार आया होगा? निन्यानवे बार। ठीक है, और देखो हमने गिनना यहां से शुरू किया है और एक दो इसके ऊपर भी है, इसका मतलब दो कितनी बार आया? दो आया आपका कितनी बार? सौ बार। अगर दो सौ बार आया तो इन सभी का योग कितना हो जाएगा? दो सौ। ठीक ना, तो इन सभी का योग क्या हो जाएगा आपका? दो इंटू सौ बराबर कितना हो गया? दो सौ। बात ठीक है। देखिए हमने यहां तक के अंकों का योग निकाल लिया। अब हमें निकालना है कि थ्री जीरो जीरो, तीन सौ में अंक कितने हैं। तीन सौ में अंक कितना है आपका? एक अंक, और वो कौन सा है आपका? थ्री। तो उसका योग कितना है? थ्री रहेगा। इसका मतलब देखिए इन सभी का योग जो हो जाएगा क्या हो जाएगा? नौ सौ तो एक से लेकर निन्यानवे तक का हो गया, और ये दो सौ क्या है? जो सैकड़े वाले स्थान पे दो आया हुआ है, और वो कितनी बार आया था? सौ, इसलिए उसका योग कितना हो गया? दो सौ, प्लस आपका ये दो सौ। अब देखिए तीन सौ बच रहा है, तीन सौ में कौन सा अंक है? तीन, तो इसको लिख लीजिए। अब इसको जोड़ लीजिए, नौ दो ग्यारह, इसका मतलब ग्यारह सौ तीन, ये आपका आंसर हो गया। हम लेते हैं पाँच सौ से लेकर 600 तक के अंकों का 500 से लेकर 600 तक के संख्याओं के अंकों का योग ज्ञात करें। तो देखिए <clears throat> ये क्या होगा, 500 से लेकर 600 तक, फिर वही बात 500 आगे कौन संख्या आएगी, 501, 502, 503, ऐसे संख्याएं बढ़ती जाएंगी। आगे क्या आ जाएगा, 599, फिर क्या आ जाएगा आपका 600। देखिए दोस्तों, यहां एक से लेकर निन्यानवे तक अंक आएंगे, तो इनका योग आप बहुत अच्छे से जानते हैं क्या होता है, 900। इसे अलग से लिख लीजिए, ठीक है। अब हमने कहा कि हमने यहां से काउंट किया तो जो पांच आएगा यहां तक, यहां तक कितनी बार आ जाएगा ये, निन्यानवे बार, ठीक ना। और एक पांच आपका ऊपर है, इसका मतलब पांच टोटल कितना हो गया, सौ बार, ठीक ना। तो इसका मतलब इसका जो योग हो जाएगा, अब हम डायरेक्ट लिखते हैं फाइव इंटू हंड्रेड। अब कौन सी संख्या बच रही है, छह सौ। छह सौ में कितने अंक हैं, छह केवल, तो प्लस आपका छह। तो देखो ये कितना हो जाएगा, नौ सौ प्लस आपका पाँच सौ और प्लस आपका छः, नौ पाँच चौदह, चौदह सौ छः, ये आपका आंसर। क्वेश्चन है ग्यारह सौ से बारह सौ ना तक के संख्याओं के अंकों का योग ज्ञात करें, ठीक है। ये आपका प्रश्न ग्यारह सौ से लेकर बारह सौ तक के संख्याओं के अंकों का योग। तो समझिए ग्यारह सौ आगे कौन सा आएगा, ग्यारह सौ एक, फिर ग्यारह सौ दो, ऐसे बढ़ता चला जाएगा। ये कहां तक जाएगा, ग्यारह सौ निन्यानवे, फिर कौन सा आ जाएगा ये बारह सौ, ठीक है। तो फिर से समझिए, इकाई और दहाई वाले स्थान पे कौन कौन संख्या आएंगे, एक से लेकर निन्यानवे वाली बात, ठीक है ना। तो इसका मतलब नौ सौ आप लिख सकते हैं। अब समझिए, हमने शुरू कहां किया, यहां से। अब सैकड़ा वाला स्थान देखते हैं, उस पे कौन कौन से अंक आएंगे। देखो हर बार 101, 102, 103, 104, 199, 156 ऐसे आता चला जाएगा। मतलब हर बार सैकड़े वाले स्थान पे कौन आ रहा है, एक आ रहा है। और वो कितनी बार आएगा, यहां तक निन्यानवे बार। अगर मैं इसको भी काउंट कर लूं तो एक कितनी बार हो गया? सौ बार। सौ एक सौ बार हो गया, इसका मतलब इसका जो योग हुआ कितना हो गया? एक इंटू सौ, मतलब कि एक रुपए के आपके पास सौ सिक्के हैं, इसका मतलब कितना धन हुआ? सौ रुपए। अब देखिए सैकड़े पे कौन सा अंक है, इसको कवर कर लिया हमने। अब हजार पे कवर करते हैं। हजार पे देखिए फिर से यही शुरू करते हैं, यहां से यहां तक ये कितनी बार आएगा? निन्यानवे बार। और यदि इसको भी शामिल करें तो एक कितनी बार हो गया? सौ बार। मतलब हजार वाले स्थान पर भी एक कितनी बार आएगा? सौ बार आएगा। तो उसका भी योग कितना हो जाएगा? एक इंटू सौ बराबर कितना होना चाहिए? सौ। चलिए देखिए हमने यहां से लेकर यहां तक कवर कर लिया। अब बचा कौन? बारह सौ। तो बारह सौ में हम फिर से कह रहे हैं अंक चाहिए हमें, संख्या नहीं चाहिए। तो एक और दो, दो अंक है, इनका जो योग होगा एक और दो, एक प्लस दो कितना होगा? तीन होगा। कुछ लोग गलती से बारह लिख देंगे और बारह लिखेंगे तो जान लीजिए गलती हो जाएगी, क्योंकि बारह संख्या हो जाएगी, ठीक है ना। तो प्लस आपका कितना? तीन। अब आप सबको जोड़ लीजिए, नौ एक दस और एक ग्यारह, ग्यारह सौ तीन, ये आपका आंसर हो गया। देखिए ये था टाइप वन के बारे में। अब हम लोग सीखते हैं टाइप टू। देखिए दोस्तों ये जो आपका टाइप टू है, इसमें एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछता है कि प्लेस वैल्यू और दूसरा फेस वैल्यू। इसे हिंदी में कहते हैं स्थानीय मान और इसको कहते हैं जातीय मान, ठीक है, स्थानीय मान और जातीय मान। ये क्या होता है इसको समझिए। जैसे मैं कह दूं कि पांच छह, आप अच्छे से जानते हैं, इसे कहते हैं इकाई, इसको क्या कहते हैं आप? दहाई। इसका मतलब अगर इस संख्या को मुझे लिखना हो तो देखो ये दहाई है तो पांच इंटू टेन कर लेंगे, और इकाई है तो छह इंटू वन कर लेंगे। मतलब इकाई में एक से गुणा, दहाई है तो दस से गुणा। इसका मतलब इसके कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा? छप्पन ही आएगा।
बात ठीक है। अब बात को समझिए, स्थानीय मान, स्थानीय मतलब वो कौन से स्थान पे है, इकाई वाले स्थान पे है कि दहाई वाले स्थान पे है कि सैकड़े वाले स्थान पे है, कौन से स्थान पे है, ठीक ना। और जातीय मतलब उसकी पहचान क्या है, जैसे आपके चेहरे की पहचान। वैसे अगर मैं कह दूं पांच का जातीय मान, तो आपकी पहचान क्या है, आपका फेस। इसका मतलब इसकी पहचान क्या होगी, इसका फेस। इसका मतलब इसका जो जातीय मान होगा क्या हो जाएगा, पांच। और यदि इसका हम स्थानीय मान की बात करें, स्थानीय मान, तो क्या होगा, ये कौन से स्थान पे है, ये दहाई वाले स्थान पे। इसका मतलब इसके साथ दस से गुणा हो जाएगा, कितना हो गया ये पचास। ये क्या हो गया इसका स्थानीय मान। बात ठीक है। कुछ प्रश्न कर लेते हैं हम लोग। देखिए प्रश्न है पांच हजार छह सौ अठहत्तर, पांच हजार छह सौ अठहत्तर में छह के स्थानीय मान तथा जातीय मान का अंतर ज्ञात करें। तो समझिए, आप बहुत अच्छे जानते हैं ये इकाई वाले स्थान पे है, ये दहाई वाले स्थान पे है, ये सैकड़े वाले स्थान पे है, और ये कैसे है, ये हजार वाले स्थान पे है। बात ठीक है। तो मुझे छह को लेना है, तो जो छह का अगर मैं इसका स्थानीय मान निकालूं तो समझिए क्या होगा, ये कौन से स्थान पे, ये सैकड़े वाले स्थान पे। सैकड़े वाले स्थान पे इसका मतलब इसमें किससे गुणा होगा, सौ से। तो छह इंटू कितना हो गया, सौ, कितना हो गया ये छह सौ। बात ठीक है। और अगर मैं छह का जातीय मान मतलब उसके चेहरे का मान क्या है, छह ही है। अब जो प्रश्न पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है कि इनका अंतर, इनका अंतर, तो इनका अंतर क्या हो जाएगा, 600 और माइनस आपका 6, यहाँ 10 में से गया कितना 4, और यहाँ 9, और यहाँ कितना आपका 5। ये आपका क्या हो गया आंसर। ठीक है, ये बहुत ही सरल है। एक बात और है कि दशमलव जो आपका होता है, दशमलव वाली संख्याओं का स्थानीय मान कैसे निकालते हैं, तो उसे भी देख लीजिए।
अगर मैं कहता हूं दशमलव पांच तीन में तीन का स्थानीय मान क्या होता है, तो यदि मैं कहता कि पांच का स्थानीय मान, तो क्या हो जाता है आपका यहां से पांच इंटू एक बटा दस, और यदि मैं कहूं तीन का स्थानीय मान तो देखो तीन इंटू एक बटा सौ। मतलब जब आप इससे आगे बढ़ेंगे उसमें क्या हो रहा था, एक से गुणा हो रहा था, दस से हजार, सौ से हजार से, ऐसे होता चला जा रहा था। इसमें क्या होगा कि बटा के रूप में होगा, मतलब कि अगर पांच का पूछा तो देखो दशमलव के एक अंक बाद है, इसका मतलब एक जीरो बढ़ा लेंगे। दशमलव के दो अंक बाद वाला पूछा, इसका मतलब दो जीरो बढ़ा लेंगे, ठीक ना। इसका मतलब अगर इसका स्थानीय मान पूछा होता तो इसका हो जाता दशमलव पांच, और इसका स्थानीय मान क्या हो जाएगा दशमलव जीरो तीन। बात ठीक है, इस पे भी एक प्रश्न करते हैं। देखिए प्रश्न है तीन सौ पैंतालीस दशमलव दो तीन सात, तीन सौ पैंतालीस दशमलव दो तीन सात में चार तथा सात के स्थानीय मानों का योग ज्ञात करें। देखिए चार तथा सात, तो यदि हम चार का स्थानीय मान निकालना चाहें क्या हो जाएगा, देखो ये इकाई दहाई, मतलब कौन से स्थान पे दहाई, इसका मतलब चार इंटू दस, इसका मतलब क्या हो गया ये चालीस। सात का स्थानीय मान क्या होगा, क्या हो जाएगा ये सात इंटू एक बटा देखो तीन जीरो, देखो तीन अंक के बाद, इसका मतलब एक जीरो जीरो जीरो। स्थानीय मान कितना हो गया इसका दशमलव जीरो जीरो सेवन। अब आपसे इनका योग पूछा है तो इन दोनों का योग क्या हो जाएगा, चालीस, ये जीरो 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 दशमलव जीरो जीरो सेवन, इसका मतलब इसका जो आंसर होगा क्या हो गया चालीस दशमलव जीरो जीरो सेवन। देखिए दोस्तों अगले जो टाइप है थ्री एंड फोर या जो भी आगे टाइप है उसे हम अगले वीडियो में कवर करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना न भूलें। Thanks for watching.